नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India youtube channel पे स्वागत करता हूँ। साथियों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊँगा देसी मुर्गियों के लिए कम खर्च में दाना बनाने का फॉर्मूला। साथियों, अगर आप लोग desimurgipalan में ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोग पूरे लास्ट तक जरूर देखिए। साथियों, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि मुर्गी पालन में मुनाफा का सारा खेल निर्भर करता है दाना के ऊपर। अगर आप लोग दाना का खर्च कम कर देते हैं तो मुर्गी पालन में ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। साथियों, वर्तमान परिस्थिति में मार्केट के फीड का प्राइस इतना ज़्यादा हो गया है, इस समय अगर आप लोग मुर्गियों को सिर्फ मार्केट के फीड ही खिलाकर तैयार करते हैं तो आप लोगों का घाटा हो सकता है। तो फिर चलिए साथियों, अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि हम किस तरीके से मुर्गियों को कम खर्च में तैयार कर सकते हैं और मैं क्या-क्या नुस्खा अपनाकर मुर्गियों को कम खर्च में तैयार करता हूँ। साथियों, अभी मैं आप लोगों को कम खर्च में 10 केजी दाना बना के दिखाने वाला हूं और आप लोग भी यही नुस्खा अपनाकर मुर्गियों के लिए कम खर्च में दाना बना सकते हैं। और साथियों, ये दाना बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया हुआ है 5 केजी राइस पॉलिश। ये राइस पॉलिश आप लोगों को राइस मिल में मिल जाएगा, जहाँ धान को कुटाया जाता है वहाँ आप लोगों को ये मिल जाएगा। और साथियों, इसका प्राइस भी बहुत ही कम होता है मार्केट के फीड के तुलना में, और मैंने पर केजी राइस पॉलिश 15 रुपए में खरीदा है। साथियों, ये राइस पॉलिश मुर्गियां बहुत ही अच्छी तरीके से खाती है। और साथियों, मैंने राइस पॉलिश के साथ साथ यहाँ 5 केजी स्टार्टर फीड भी लिया है। देसी मुर्गियों के लिए जो स्टार्टर फीड आता है वो मैंने 5 केजी लिया है और ये पर केजी स्टार्टर फीड मैंने 41 रुपीज़ में खरीदा है। तो साथियों, अभी आप लोग देखते जाइए मैं किस तरीके से ये फीड का खर्च कम कर देता हूँ। साथियों, पहले मैं ये स्टार्टर फीड और राइस पॉलिश को अच्छे से एक साथ मिक्स करूंगा और आप लोग देख सकते हैं मैं अभी ये राइस पॉलिश और स्टार्टर फीड अच्छे से मिक्स कर रहा हूँ। साथियों, ये अभी कम्प्लीटली मिक्स हो गया है और आप लोग देख सकते हैं ये बिल्कुल तैयार हो चुका है और अभी मैं ये मुर्गियों को देने वाला हूं और आप लोग देखना कि ये फीड मुर्गियां किस तरीके से खाती है। और साथियों, आप लोग देख सकते हैं मैंने ये फीड मुर्गियों को दे दिया है और ये मुर्गियां भी बहुत ही अच्छी तरीके से फटाफट फीड खा रही है। साथियों, ये राइस पॉलिश भी मुर्गियों को बहुत ही पसंद होता है और उसके साथ-साथ मैंने स्टार्टर फीड भी दिया है, तो ये उनके लिए बहुत ही अच्छा खाना हो गया है और इसलिए वो बहुत ही फटाफट और अच्छी तरीके से ये फीड खा रही है। साथियों, आप लोगों को एक बात ध्यान देना है, सिर्फ राइस पॉलिश ही मुर्गियों को नहीं देना है क्योंकि उससे दिक्कत होता है। इसलिए साथियों, आप लोगों को राइस पॉलिश के साथ कुछ और चीज़ मिक्स करके मुर्गियों को देना चाहिए। कभी राइस पॉलिश के साथ मक्का मिक्स करके मुर्गियों को दे सकते हैं, कभी राइस पॉलिश के साथ बाजरा मिक्स करके मुर्गियों को दे सकते हैं। साथियों, मक्का और बाजरा को अच्छे से चक्की में पिसवा लेना है और उसके बाद राइस पॉलिश के साथ मिक्स करके उसे देना है। और नहीं तो कभी आप लोग मार्केट के फ़ीड के साथ भी राइस पॉलिश मिक्स करके मुर्गियों को दे सकते हैं और ऐसे ही फ़ीड का खर्च कम कर सकते हैं। साथियों, अगर आप लोगों को desimurgipalan में ज़्यादा मुनाफा कमाना है तो आप लोगों को सिर्फ़ मार्केट का फ़ीड ही मुर्गियों को नहीं देना है। मार्केट के फ़ीड के साथ कभी राइस पॉलिश, कभी मक्का, कभी बाजरा, कभी धान का मल, कभी चापोड़, इस तरीके का चीज़ मिक्स करना है और मुर्गियों को देना है। साथियों, अगर आप लोग मुर्गियों को सिर्फ मार्केट का फीड ही खिलाते हैं तो आप लोगों का ज़्यादा खर्चा हो जाता है, जिसके वजह से आप लोगों का ज़्यादा मुनाफा नहीं होता है या कभी-कभार घाटा भी हो जाता है। इसलिए साथियों, आप लोगों को ये नुस्खा अपनाना चाहिए। साथियों, अभी मैं आप लोगों को बताऊँगा कि ये 10 केजी फीड बनाने में मेरा खर्चा कितना हुआ है और ये 10 केजी फीड बना के मैंने कितने पैसे बचाए। साथियों, ये 10 केजी फीड बनाने के लिए मैंने 5 केजी राइस पॉलिश लिया था और 5 केजी मार्केट का स्टार्टर फीड लिया था। साथियों, ये राइस पॉलिश मैंने पर केजी पंद्रह रुपये में खरीदा है और 5 केजी राइस पॉलिश खरीदने में मेरा खर्चा हुआ है सेवेंटी फाइव रुपीज़। और साथियों, मार्केट का जो स्टार्टर फीड है उसे मैंने पर केजी फोर्टी वन रुपीज़ में खरीदा है और उस हिसाब से 5 केजी फीड का प्राइस हो जाता है दो सौ पाँच रुपये। और अब हम टोटल करते हैं 205 प्लस 75 कितना होता है, दो सौ अस्सी रुपये। मतलब दो सौ अस्सी रुपये में मैंने 10 केजी फीड तैयार किया है। और 10 केजी फीड का प्राइस अगर दो सौ अस्सी रुपये होता है तो उस हिसाब से पर केजी फीड का प्राइस कितना होगा, अट्ठाईस रुपये। मतलब एक केजी फीड मैंने अट्ठाईस रुपए में तैयार किया है। देखिए साथियों, आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ कितना बड़ा फर्क है। इकतालीस रुपए कहाँ और अट्ठाईस रुपए कहाँ। इकतालीस रुपए से मैंने मार्केट का फीड खरीदा और उसमें पंद्रह रुपए का राइस पॉलिश मिक्स कर दिया, जिसके वजह से एक केजी फीड का प्राइस कितना हो गया, अट्ठाईस रुपए। और साथियों, ये काम करके मैंने पर केजी फीड में कितने रुपए बचाए हैं, तेरह रुपए। और पर केजी फीड में अगर मैं तेरह रुपए बचाता हूं तो पचास केजी फीड में कितना बचा पाऊंगा, छह सौ पचास रुपए। और एक सौ केजी फीड में कितना बचा पाऊंगा, तेरह सौ रुपए। साथियों, इसी तरीके से हमें दिमाग चलाना है और मुर्गियों का फीड का खर्च कम करना है। साथियों, मुर्गियों के फीड का खर्च कम करने के लिए हम और भी बहुत सारा काम कर सकते हैं, जैसे कि हरा चारा मुर्गियों को दे सकते हैं, सब्जियों के पत्ते मुर्गियों को दे सकते हैं, जैसे कि गोभी के पत्ते, मूली के पत्ते, सहजन के पत्ते, इस तरीके का चीज़ हम मुर्गियों को दे सकते हैं और उसके साथ साथ घर का वेस्ट खाना भी मुर्गियों को दे सकते हैं और फ़ीड का खर्च कम कर सकते हैं। साथियों, मैंने 20 दिन के बाद ही चूजों को राइस पॉलिश दिया था और आप लोगों को भी यही करना है। एक से लेकर मिनिमम 15-20 दिन तक उन्हें सिर्फ़ मार्केट का प्री स्टेटर फ़ीड ही खिलाना चाहिए और उसके बाद आप लोग फ़ीड का खर्च कम करने के लिए मार्केट के फ़ीड के साथ इस तरीके का चीज़ मिक्स कर सकते हैं और चूजों को दे सकते हैं और उसके साथ साथ घर का बनाया हुआ खाना भी उन्हें दे सकते हैं। पर एक दिन से ही उन्हें घर का बनाया हुआ खाना नहीं देना है। अगर आप लोग एक दिन से ही उन्हें घर का बनाया हुआ खाना देंगे तो उनका डाइजेशन का प्रॉब्लम हो सकता है और इसके वजह से चूजे मर भी सकते हैं। साथियों, एक बहुत ही ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि मैं मुर्गियों के लिए किस तरीके से पाँच से दस रुपए में घर में ही दाना बनाता हूँ। और अगर आप लोगों ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा हुआ है। वो लिंक क्लिक करके आप लोग वीडियो ज़रूर देखिए, आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।